नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Supriya Dutta, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है मेरा इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। दोस्तों आज मैं आपको ये बताने वाला हूं कि हमें कैल्शियम की गोली या फिर सप्लीमेंट खाने की वजह हमें खाने पीने में किन किन चीज़ों का उपयोग करना चाहिए ताकि हमारा शरीर में जो कैल्शियम की कमी है वो पूरी हो सके, यानी हमारे शरीर में 800 मिलीग्राम से लेकर 1000 मिलीग्राम कैल्शियम बन सके, जो कि हमारे शरीर के लिए हर दिन बनना बहुत ही जरूरी है। तो हमें खाने पीने में किन किन चीजों का इस्तेमाल करना चाहिए जिससे कि हमारा शरीर में जो कैल्शियम की मात्रा है 800 मिलीग्राम से लेकर 1000 मिलीग्राम वो हमारा शरीर में खुद ब खुद बनती रहे, जिससे कि हमें कोई सप्लीमेंट या फिर गोली खाने की जरूरत ना पड़े। तो आज मैं आपको उन्हीं खाने पीने की चीजों के बारे में बताने वाला हूँ जिसे अगर आप एक रूटीन बनाकर खाते हैं तो मैं आशा करता हूँ आपको कभी भी कैल्शियम डेफिशिएंसी नहीं होगी और कैल्शियम से जुड़ी जो प्रॉब्लम्स होती है लाइक हड्डी और मांसपेशियों में दर्द, दांत और मसूड़े में दर्द, इसके अलावा दांत का टूट जाना, इसके अलावा रात को नींद ना आना, बेचैनी जैसा फील होना, और जो सबसे बड़ी समस्या है कैल्शियम डेफिशिएंसी की वो है ऑस्टियोपोरोसिस, यानी हड्डियों में पतलापन आ जाना। इसके अलावा बालों का झड़ना और नाखून और स्किन पर भी इसका प्रभाव देखने को मिलता है। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि वो कौन-कौन सी चीजें हैं जिसे हमें रेगुलरली खाना चाहिए ताकि हमारा शरीर में कभी भी कैल्शियम का डेफिशिएंसी ना हो। तो दोस्तों जो नंबर वन टिप है वो है अदरक की बनी हुई चाय। दोस्तों एक डिश में डेढ़ कप पानी ले और उसमें 10 या फिर 20 ग्राम की अदरक को थोड़ा सा पीस कर डाल दे और फिर उसे 5 मिनट तक उबाल ले और 5 मिनट बाद उस पानी को चाय की तरह पिया करे। आप चाहते हो तो अदरक को भी खा सकते हो और ऐसा आप दिन में 2 बार तक कर सकते हैं। और दोस्तों इस अदरक की चाय में भरपूर मात्रा में कैल्शियम मौजूद होती है। इसे एक दिन में 2 बार लेने से हमारा शरीर में पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम बन जाती है। दोस्तों दोस्तों नंबर 2 टिप है तिल का सेवन करना। दोस्तों तिल का सेवन सर्दियों में करना बहुत ही फायदेमंद होता है क्योंकि ये शरीर को गर्म रखता है। लेकिन अगर आपको कैल्शियम डेफिशिएंसी है तो फिर आप इसे डेली रूटीन पर भी अपना ऐड कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ऐसा देखा गया है कि तिल का रोजाना सेवन करने से शरीर में भरपूर मात्रा में कैल्शियम बन पाती है। तो रोजाना आपको भुने हुए तिल का सेवन करना चाहिए दोस्तों। दोस्तों थर्ड पॉइंट है राई का सेवन हफ्ता में कम से कम 2 बार करना। राई से बनी हुई इडली या फिर डलिया या फिर उससे बना हुआ कोई डिश का सेवन करना चाहिए। इससे भी एनफ क्वांटिटी में कैल्शियम मिलता है जो कि आपका शरीर में कैल्शियम का कमी को पूरा कर सकता है। दोस्तों फोर्थ पॉइंट है जीरे का पानी पीना। दोस्तों एक बर्तन में एक ग्लास पानी ले और उसमें थोड़ी सी जीरा डाल दे और उसे रात को भिगो कर रखे और सुबह उठकर खाली पेट उस ग्लास से जीरा को छानकर पानी को पी लीजिए दोस्तों। इससे आपका शरीर में पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम भी बन जाएगी और साथ ही साथ आपका बढ़ा हुआ वजन भी कम हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों फिफ्थ पॉइंट है विटामिन डी युक्त खाना को अपना डाइट में शामिल करना। दोस्तों विटामिन डी का सबसे अच्छा सोर्स होता है हमारा सूर्य का रोशनी। इसके अलावा खाने में भी घी, पनीर, अंडा, मछली अनाज का सेवन करना चाहिए ताकि हमारा शरीर में विटामिन डी और कैल्शियम की कमी पूरी हो सके। दोस्तों सिक्स्थ पॉइंट है पपीता का सेवन करना। दोस्तों पपीता में पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी होती है और जिन लोगों में विटामिन सी की कमी होती है उन लोगों में जोड़ों का दर्द तो आम बात है। तो रेगुलर बेसिस पे पपीता का सेवन करना चाहिए क्योंकि इसमें इनफ क्वांटिटी में विटामिन सी होती है और साथ ही साथ ये कैल्शियम की कमी को भी पूरी करता है। दोस्तों हमारा जो अगला और जो लास्ट पॉइंट है वो है रेगुलर बेसिस पे सेव यानी एप्पल का सेवन करना, क्योंकि सेव जोड़ों में कोलेजन बनाने में मदद करती है और इसके अलावा ये ब्लड में आयरन की कमी को भी पूरा करता है और साथ ही साथ इसमें काफी मात्रा में कैल्शियम भी पाया जाता है जो कि एक हेल्दी इंसान का शरीर में हर दिन बनना चाहिए। उसका 50 टू 60 परसेंट एक एप्पल खाने से ही मिल जाता है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो मैंने पॉइंट्स आपको अभी बताया है ये हमारा शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरी तरह से पूरा करता है। अगर किसी को कैल्शियम डेफिशिएंसी है और वो नियमित रूप से इनमें से कोई एक पॉइंट या फिर एक टिप को भी अगर फॉलो करता है तो वो कैल्शियम डेफिशिएंसी से पूरी तरह से निजात पा सकते हैं और उससे जुड़ी जो प्रॉब्लम्स मैंने आपको शुरू में बताया है उससे भी बड़ी आसानी से निजात पा पाएंगे। और कैल्शियम डेफिशिएंसी नहीं भी है तो भी आप इन चीजों का उपयोग करते रहे ताकि आपका शरीर में कभी भी कैल्शियम का कमी ना हो। तो दोस्तों आज हम लोगों ने ये जाना कि कैल्शियम की इंपॉर्टेंस क्या होता है हमारा शरीर के लिए, इसका पर्याप्त मात्रा हमें किन किन चीजों से मिल पाता है और ये भी जाना कि कैसे उसका यूज करना चाहिए अपना डे टू डे लाइफ में ताकि हमारा शरीर में कभी भी कैल्शियम का कमी ना हो। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आएगी और मेरा वीडियो जो है आप लोगों के लिए लाभकारी साबित होगी। इसी तरह मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरा YouTube channel Homeo Care Tips को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। So thank you very much and have a good day.